हेलो दोस्तों, welcome to primary study. Primary study channel में आपका हार्दिक स्वागत है। Today's topic is trigonometry. Trigonometry के बारे में आज हम बात करेंगे। उसमें Trigonometry में पढ़ेंगे हम लोग क्वाड्रेंट। वर्ड क्वाड्रेंट क्या होता है, दिस your some formula. ये कुछ हमारे फार्मूला हैं, जैसे कि मैं already I have told you पिछले वीडियो में आपको मैं बता चुका हूँ। Sine theta equal to one upon cosec theta, cos theta equal to one upon sec theta, tan theta को क्या राइट करेंगे one upon cot theta and sine theta upon cos theta भी। And you can see on here sec theta equal to 1 upon cos theta and cosec theta equal to 1 upon sin theta. Sin square theta plus cos square theta, it is this is the common formula of trigonometry. ये बहुत ही कॉमन फार्मूला है, ठीक है। और इसको इक्वल टू वन होता है, sine square theta equal to one minus cos square theta and इसी तरह same process sec square theta minus tan square theta equal to one. This is all formula, ठीक है। अब बात करते हैं क्वाड्रेंट की। क्वाड्रेंट में क्या क्या आ जाता है, क्वाड्रेंट, ओके। क्वाड्रेंट क्या होता है सिंपली इसमें हम बात करेंगे। This is our, this is our quadrant and this is this is vertical line, you can say y axis and x axis, this is the horizontal lines, okay. इसमें क्या होता है हमारा ऑल पॉजिटिव होता है, ऑल पॉजिटिव होते हैं, सारे के सारे पॉजिटिव होते हैं। और इसमें हम जो डिग्री चलते हैं जीरो टू नाइन्टी डिग्री चलते हैं। इसमें हम बात किसकी किसकी करते हैं, इसमें बात करेंगे हम complementary angle and supplementary angle, दो की हम बात करेंगे, कॉम्प्लीमेंट्री एंड सप्लीमेंट्री। जैसे zero to ninety and this is one eighty degree, ठीक है। यहाँ से यहाँ हम बात करेंगे कॉम्प्लीमेंट्री एंड सप्लीमेंट्री एंगल। इसमें ऑल पॉजिटिव होते हैं zero to ninety, there are four parts, first second third and fourth, ठीक है। तो इसमें क्या होता है हमारा ऑल पॉजिटिव, इसमें होता है sine and cosec, sine and cosec दो इसमें क्या होते हैं पॉजिटिव होते हैं, बाकी सब निगेटिव होते हैं। और यहाँ से हम चलते क्या है ninety to one eighty, ninety to one eighty. Simple you can say on here, simple किस तरह से आप यहाँ पर कह सकते हैं कि नाइन्टी माइनस थीटा, क्या बोल सकते हैं यहाँ नाइन्टी माइनस थीटा, जितना भी आएगा नाइन्टी माइनस थीटा आएगा, क्यों जीरो और नाइन्टी के बीच में वैल्यू होनी चाहिए। ऐसे यहाँ पर हमारा क्या होगा नाइन्टी प्लस थीटा होगा और वन एट्टी माइनस थीटा होना चाहिए यहाँ पर, ओके। इसी तरह थर्ड में क्या आता है हमारा टेन एंड कॉट, टेन और एंड कॉट, ये हमारे पॉजिटिव रहते हैं, बाकी सब यहाँ पे हमारा क्या चलता है हमेशा याद रखो वन एट्टी टू 180 टू 270 इसमें क्या होगा, 180 प्लस थीटा लेंगे आप और 270 माइनस थीटा लेंगे, ठीक है। इस तरह से आप राइट करेंगे। इसमें क्या होता है हमारा सेक एंड कॉस, ये पॉजिटिव होते हैं, बाकी सब निगेटिव होते हैं, ठीक है। इनको केयरफुली देखना है और इनको लर्न करना है, इन्हीं के बेसिस पे क्वेश्चंस होंगे। यहीं से ही हम क्या करेंगे, सभी जितने भी फंक्शंस हैं उनके वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। Sec theta and cos theta, after this आप यहाँ कह सकते हो क्या, 270 टू 360, बट इस तरह से राइट कैसे करोगे, 360 degree minus theta and 270 degree plus theta. इस तरह के कुछ कंजन्स कॉन्सेप्ट है ये, और इस तरह के कुछ पॉइंट मिलेंगे, इन्हीं बेसिस पे हम निकालेंगे, ठीक है। तो हम देखते हैं कैसे निकालते हैं और कैसे क्या करते हैं। जैसे कि सपोज that आपका लिखा हुआ है, आपने इस तरह से कहा कि साइन, साइन 90 माइनस थीटा, और एक चीज़ हमेशा याद रखो, एक चीज़ पर हमेशा याद रखो, क्या क्या होती है कंडीशन इस तरह से कि 180 टू 182 आपका 360, ये कभी चेंज नहीं होते हैं, ठीक है, नो चेंज। अभी बताते हैं इनका मीन क्या होता है, नो चेंज, ये आपस में कभी चेंज नहीं होते हैं अपने रेसिप्रोकल में। और 90 और 270 ये क्या होते हैं, आपस में चेंज हो जाते हैं। किस तरह से, बस आपको ये देखना है। बस फर्स्ट क्वाड्रेंट में जैसे मैंने लिखा है यहाँ पे साइन 90 माइनस थीटा, तो आपको मालूम होना चाहिए साइन हमेशा क्या होगा, 90 है ना, तो 90 वाला क्या हो रहा है, 90 और 270 हमेशा चेंज होंगे, लेकिन वो चेंज होंगे किसमें, अपने अपने रेसिप्रोकल में चेंज होंगे। साइन कॉस में चेंज होगा, कॉस आपका साइन में चेंज होगा, ठीक है। तो कॉस थीटा, बस सिंपल, खत्म आपका हो गया। अब इसी तरह आप आगे बढ़ेंगे, ठीक है, और ऑल पॉजिटिव होता है तो पॉजिटिव ही निकल के आएगा, प्लस का ही निकल के आएगा। आपने यहाँ पे किया cos 90 minus theta, okay, cos 90 minus theta, आप जानते हो कॉस किस में चेंज होगा, अपने रेसिप्रोकल में, साइन कॉस में और कॉस साइन में, तो यहाँ पे आपका हो गया साइन थीटा, सिंपल। अब आगे आप ले लीजिए टेन 90 माइनस थीटा, क्या हो जाएगा, कॉट थीटा, क्योंकि टेन का रेसिप्रोकल क्या है, टेन कॉट में चेंज होगा, कॉट टेन में चेंज होगा, ठीक है। इसी तरह से आप आया कॉट 90 माइनस थीटा, तो ये किस में चेंज होगा आपका, ये आपका टेन थीटा हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद आती है बात सेक 90 माइनस थीटा, सेक का रेसिप्रोकल क्या है, कॉसेक, कॉसेक का क्या है, सेक, तो ये आपस में चेंज हो जाएंगे, cosec theta and cosec 90 minus theta equal to आपका क्या होना जाएगा, सेक थीटा, ओके। इस तरह से हम लोग फाइंड आउट करते हैं। बस इतना याद रखना है, 90 है तो चेंज होगा, 270 है तो चेंज होगा, 180 है तो चेंज नहीं होगा। जैसे कि यहाँ पे देख लो, जैसे कि यहाँ पे राइट है, सिंपल मैं यहीं पे करने जा रहा हूँ साइन 90 प्लस थीटा, यहाँ पर आप चेक कीजिए तो 90 प्लस थीटा किसमें आ रहा है, 180 वाली। 180 में क्या है, साइन और कॉसेक आपके पॉजिटिव हैं और बाकी सब निगेटिव हैं, इसका मतलब साइन का पॉजिटिव तो आएगा ही आएगा, लेकिन इसमें कंडीशन क्या है, सिर्फ ये कंडीशन है आपकी कि वन ए नाइन्टी चेंज हो जाएगा। किसमें चेंज होगा? अपने रेसिप्रोकल में, कॉस में चेंज होगा। तो आपका क्या आ गया यहाँ पर? कॉस थीटा, वो भी पॉजिटिव आएगा, नो प्रॉब्लम। अब जैसे कि हम बात करते हैं यहाँ पे कॉस 90 प्लस थीटा, तो आप कैसे निकालोगे? कॉस 90 प्लस थीटा अगर वो 90 है तो चेंज तो होना ही होना है। किसमें चेंज होगा? अपने रेसिप्रोकल में, साइन में चेंज होगा, तो साइन थीटा, ठीक है। बट इसमें हमको ये देखना पड़ेगा पॉजिटिव आएगा कि निगेटिव आएगा। तो मैंने देखा यहाँ पर साइन और कॉसेक पॉजिटिव है, लेकिन बाकी तो सब निगेटिव है ना साइन कॉसेक के अलावा। तो यहाँ पे ये कॉस क्या हो जाएगा? तो साइन का साइन ही रहेगा, और साइन 90, 90 प्लस थीटा और कॉस थीटा जो आ रहा है ये आपका क्या हो जाएगा? माइनस का cos theta. Okay, simple. Sine और कॉसेक आपके क्या होंगे? अब देखो सिंपल, जैसे कि आपने दूसरा लिखा टेन 90 प्लस थीटा, आपने देखा 90 प्लस थीटा में साइन और कॉसेक आपके पॉजिटिव हैं, बाकी आपके निगेटिव। तो आपका यहाँ से जो कॉट बनेगा जाके वो क्या बनेगा? निगेटिव कॉट थीटा, क्योंकि टेन जो है अपने रेसिप्रोकल में चेंज होगा, टेन कॉट में हो जाएगा। ठीक, इसी तरह से आप सारी वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। अब हम 180 को ले लेते हैं, कुछ को, कुछ को हम 180 को ले लेते हैं। जैसे कि आपने लिखा यहाँ पे साइन 180, ठीक है, 180 माइनस थीटा, ठीक है, इस तरह से राइट किया। अब 180 माइनस थीटा, इसमें देखा साइन पॉजिटिव आ रहा है, क्या आ रहा है? साइन, लेकिन चेंज किसमें हो रहा है? कॉस में चेंज हो रहा है, ठीक है, कॉस में चेंज हो रहा है तो आपका पॉजिटिव ही रहेगा, ठीक है, क्या रहेगा? पॉजिटिव रहेगा, तो साइन का कॉस हो जाएगा, ठीक, कॉस थीटा, ये आपका आया साइन का कॉस थीटा आया। तो कॉस थीटा को आपको यहाँ पर ये देखना पड़ेगा कि जो कॉस आ रहा है, कॉस क्या इसमें पॉजिटिव है? कॉस इसमें पॉजिटिव है क्या? नहीं है, ठीक है। तो आपने देखा ये किस में चला जाएगा? माइनस में, ठीक, माइनस का साइन थीटा हो गया। ओके, इसी तरह आप आगे बढ़ेंगे, कॉस 90 माइनस थीटा देखेंगे, एक 180 माइनस थीटा देखा, तो कॉस 180 माइनस थीटा देखा, तो कॉस से आपका क्या बनेगा? आपका 180 माइनस थीटा, ये आपका। इसी तरह से आप यहाँ पे देखिए साइन का पहले तो 180 को चेक करो जाके, 180 क्या है? नो चेंज है ना, तो यहाँ पे भी चेंज नहीं आपका होगा, क्या साइन थीटा ही आएगा, क्या आएगा? साइन थीटा, वो भी पॉजिटिव आता है ना, इसमें पॉजिटिव तो पॉजिटिव ही रहेगा। अब कॉस 180 थीटा लिखा तो 180 है, तो 180 में नो चेंज, कॉस का तो कॉस ही आना है, कॉस का कॉस ही आना है, ठीक है। बट इतना याद रखो कि यहाँ पर हमारा जो है कि ये देख लो कि माइनस में आएगा कि प्लस आएगा, जैसे आपने यहाँ पे कॉस थीटा कर दिया, ठीक है, कॉस थीटा आपने यहाँ पे किया, बट यहाँ पे आप ये देखेंगे पॉजिटिव क्या था, साइन और कॉसेक ही था, बट यहाँ पे कॉस तो है नहीं, तो ये माइनस का कॉस थीटा आपका हो जाएगा, ठीक है, सिंपल। इसी तरह आप जैसे टेन का निकाला आपने, या सेक का निकाला, ठीक है, सेक 180 माइनस थीटा किया आपने, ठीक। तो आपने देखा सेक 180 माइनस थीटा है, तो 180 माइनस थीटा में आपने देखा 180 वाला नो चेंज, तो सेक थीटा तो रहना ही है, और इसमें है क्या, साइन और कॉसेक पॉजिटिव है, बाकी सब नेगेटिव, तो ये क्या हो गया आपका निगेटिव माइनस सेक थीटा। इस तरह से हम लोग फाइंड आउट करते हैं वैल्यूज को, ठीक है। अब जैसे कि हम बात करें थोड़ा सा नेक्स्ट और, कि जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है आपका कॉट 180 माइनस का थीटा, तो आपने देखा कॉट चेंज किस में होगा, होगा ही नहीं, क्योंकि 180 क्या होता है आपका नो चेंज, तो कॉट का कॉट ही रहेगा, कॉट थीटा। बट यहाँ पे 180 माइनस थीटा जो 180 से चल रहा है हमारा यहाँ पे, तो ये हमारा क्या है, नो चेंज, ठीक है। और ये साइन और कॉसेक पॉजिटिव में, बाकी सब निगेटिव, तो दिस इज निगेटिव, ये हमारा क्या हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा, सिंपल। अब कॉसेक की बात करें, कॉसेक 90 माइनस 180 माइनस थीटा, तो आपने देखा कि 980 माइनस थीटा में कॉसेक पॉजिटिव है, तो कॉसेक ही आएगा, कॉसेक थीटा। इस तरह से हम लोग फाइंड आउट करते हैं। अब कुछ आपने देखे होंगे इस तरह से, इस तरह से कभी-कभी लिखा मिला मिल जाता होगा आपको sine minus theta, cos minus theta, ठीक है, टेन माइनस थीटा और आपका cot minus theta and sec minus theta and cosec minus theta, इनकी वैल्यू कैसे फाइंड आउट करते हैं। आपने देखा होगा यहाँ तक ये क्या है, दिस is our whole angle, ये क्या है, होल एंगल। यहाँ से वन रेवोल्यूशन कंप्लीट हुआ तो ये होल एंगल हो गया 360 का। इसका मतलब है कि हम माइनस थीटा में जा रहे हैं तो इधर इधर से ना चल के पीछे की ओर चल रहे हैं, तो ये आपका क्या हो जाएगा, इधर का माइनस हो जाएगा, माइनस थीटा। तो sine minus theta equal to क्या होता है आपका, माइनस का साइन थीटा, माइनस का sine theta. Cos minus theta equal to याद रखो कॉस थीटा होता है, हमेशा पॉजिटिव आता है। Tan minus theta minus tan theta आपका होता है, ठीक है। और इसी तरह कॉट माइनस थीटा निकालेंगे तो माइनस कॉट थीटा आएगा, सेक थीटा निकालेंगे तो सेक थीटा और माइनस कॉसेक का माइनस का कॉसेक थीटा। ये आपस में कभी वैल्यू चेंज नहीं होती हैं, बट साइन इनके चेंज हो जाते हैं, किसका किसके साथ माइनस आएगा और किसके साथ प्लस आएगा, ठीक है। इस तरह से हम फाइंड आउट करते हैं। अब इन्हीं बेसिस पे कुछ क्वेश्चंस मिलेंगे कॉम्प्लीमेंट्री एंड सप्लीमेंट्री बेसिस पे। इस क्वाड्रेंट को मेन चीज़, ये क्वाड्रेंट आपको लर्न रखना है कि क्वाड्रेंट के अकॉर्डिंग आपको करना पड़ेगा। आप कुछ भी लिख दो, जैसे साइन आपने यहाँ पे लिख दिया 360 माइनस थीटा, तो आपका क्या होगा, तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। साइन 360 माइनस थीटा लिखा तो आपने देखा 360 में नो चेंज है, तो यहाँ साइन थीटा तो आना ही आना है, बट सिर्फ साइन चेंज करना है। तो 360 में आप गए, यहाँ पर 360 में देखा सेक और कॉस पॉजिटिव है, बाकी सब नेगेटिव, तो ये आपका क्या हो जाएगा, नेगेटिव। बस दिस इज our answer. इस तरह से निकालते हैं। तो इसी बेसिस पे कुछ क्वेश्चंस हैं बेटा, तो हम क्वेश्चन को देखते हैं, कोशिश करते हैं सॉल्व करने की। जैसे क्वेश्चन आपको दिया होगा इस तरह से, साइन सिक्सटीन Sine sixteen upon cos seventy four, cos seventy four. तो इसको how will you solve it? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आपको क्या करना है, साइन सिक्सटीन को आप कैसे राइट कर सकते हो, साइन सिक्सटीन को आप कैसे राइट करते हो, sine ninety minus seventy four, simple इस तरह से। और कॉस सेवेंटी फोर तो जस्ट पहले ही था, आप जानते हो, you know, you know sine ninety minus theta equal to आपका क्या होता है, कॉस थीटा। सिंपल, इस now you can write on here, sine की जगह कॉस सेवेंटी फोर राइट कर सकते हो आप, सिंपल अपॉन कॉस सेवेंटी फोर। ये क्या हो गया आपका डिविजुअल, क्या निकल के आया वन, दिस इज our answer. कुछ इसी बेसिस पे कुछ एक नेक्स्ट क्वेश्चन और देख लेते हैं, जैसे राइट होगा cosec square seventy two degree minus का टेन स्क्वायर एटीन। तो वो कितना इजी क्वेश्चन है, बस केयरफुली आपको देखना पड़ेगा, सिंपल क्वेश्चन है। इसको क्या राइट कर सकते हो आप, कॉसेक को, कॉसेक को क्या राइट कर सकते हो, cosec square ninety minus eighteen degree, okay, minus tan square eighteen degree. आपको अच्छे से मालूम है सेक हमारा कॉसेक में चेंज होता था और कॉसेक हमारा साइन में चेंज होता था। तो याद करो कॉसेक का यहाँ पर आपका क्या बन के आ जाएगा, आपका sec square eighteen degree minus tan square eighteen degree. अब अच्छे से जानते हो कि सेक स्क्वायर थीटा माइनस का tan square theta equal to क्या होता है आपका वन। तो you can write on here one, simple. Theta की वैल्यू क्या है यहाँ पर एटीन है, सेम है। एक क्वेश्चन और देख लेते हैं, जैसे कि आपका थर्ड नंबर क्वेश्चन मैं बताता हूँ आपको, जैसे लिखा हुआ है आपका कॉस एट्टी, कॉस एट्टी डिग्री, ठीक है, cos eighty upon sine ten plus cos fifty nine degree cosec thirty one degree. Okay, simple, ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इट इज वेरी इजी, बस ध्यान देना होगा कहाँ से क्या हम चेंजमेंट कर सकते हैं। सिंपल यहाँ से बेटा आपको दिख रहा होगा कि कॉस को हम क्या राइट कर सकते हैं, sine ninety minus cos, sorry cos ninety minus ten degree, और नीचे पहले से हमारा क्या है sine ten degree, okay, plus cos fifty nine को कैसे राइट करोगे आप, कॉस, कॉस फिफ्टी नाइन को कैसे राइट करोगे आप, नाइन्टी माइनस थर्टी वन, इस तरह से इसको राइट कर सकते हो, और आपका कॉसेक थर्टी वन डिग्री गिवन है। अब आगे आप बढ़ जाइए, कॉस नाइन्टी वन को आप क्या राइट कर सकते हो, आप अच्छे से जानते हो cos ninety minus theta equal to आपका क्या होता है, साइन थीटा होता है। तो आप इसको तुरंत यहाँ पे उठा लाइए, sine ten degree upon sine ten degree, ये आपका कन्वर्ट हो जाएगा यहाँ से, और प्लस का ये आपका क्या हो जाएगा साइन, कॉस नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है साइन थीटा, तो sine thirty one degree into cosec thirty वन डिग्री। साइन से साइन आपका चला गया, यहाँ से डिविजुअल हो गया, क्या मिला? One. One plus sine thirty one को आप क्या राइट कर सकते हो? वन अपॉन कॉसेक राइट कर सकते हो, वन अपॉन कॉसेक थर्टी और thirty one degree, okay, into cosec thirty one degree लिखा हुआ है, ये यहाँ से आपका डिविजुअल हो गया। आप अच्छे से जानते हो साइन का रेसिप्रोकल क्या होता है, वन अपॉन कॉसेक होता है, तो ये यहाँ पर राइट कर सकते हो। यहाँ से भी ये डिविजुअल हो गया, क्या मिला? वन, वन प्लस वन, क्या निकल के आया? Two, two will be our answer. ठीक है, इस तरह से हम क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। आई होप आपको समझ में आया होगा। So please like and subscribe. Thank you, thanks for watching.